पूरी दुनिया में खासकर भारत में वाहन प्रदूषण एक चरम सीमा पर पहुंच चुका है। पुराने वाहनों की वजह से ये स्थिति और भयंकर रूप धारण कर चुकी है। इस दिशा में भारत सरकार ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम उठाया है।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने budget 2021 में देश भर में दौड़ रही पुरानी गाड़ियों को लेकर एक बड़ा अनाउंसमेंट किया है। पुरानी गाड़ी रखने पर और सड़क पर चलाने पर अब आपको ज्यादा पैसे देने पड़ेंगे। यह सब नई व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी लागू होते ही हो जाएगा। इसका मतलब अगर आपकी निजी गाड़ी 15 साल से ज्यादा और कॉमर्शियल गाड़ी 20 साल से ज्यादा पुरानी है तो इसे ऑटोमेटेड फिटनेस सेंटर पर ले जाना होगा। सरकार ऐसे सेंटर सेटअप कराएगी जहां से आपको अपनी पुरानी गाड़ी के लिए फिटनेस सर्टिफिकेट लेना होगा। इस सर्टिफिकेट के साथ ही गाड़ी चला सकेंगे। रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल दो पहिया वाहनों के लिए 1000 रुपये होगा और चार पहिया वाहनों के लिए 5000 रुपये होगा। अगर आपके पास किसी भी प्रकार का पुराना प्राइवेट या कमर्शियल वाहन है तो उसे नए नियमों के अनुसार सड़क पर चलाना फायदेमंद नहीं होगा। इस नए नियम को जल्द ही नोटिफाई किया जा रहा है और 1 अप्रैल 2022 से इसे लागू करने की भी योजना है। कमर्शियल व्हीकल के लिए फिटनेस सर्टिफिकेट की कीमत इस प्रकार होगी। टैक्सी 7,500, मध्यम वाहनों के लिए 10,000 और भारी वाहनों के लिए 12,500 रुपये होगा, जो हर 5 साल के बाद देना होगा। इसका मतलब अगर आपके पास किसी भी प्रकार का पुराना प्राइवेट या कमर्शियल वाहन है तो उसे सड़क पर चलाना फायदेमंद नहीं होगा। पहले बड़े शहरों में रहने वाले लोग अपना पुराना वाहन छोटे शहरों में जाकर बेच देते थे, वो अब ऐसे नहीं कर पाएंगे। ये पॉलिसी लाने के दो बड़े कारण हैं। पहला कारण, जब रोड से भारी संख्या में पुरानी गाड़ियां हटेंगी तो नई गाड़ियों की डिमांड बढ़ेगी। इससे ऑटो सेक्टर को बड़ा बूस्ट मिलेगा। उम्मीद की जा रही है कि नए वाहन 30% तक सस्ते भी हो सकते हैं, क्योंकि स्क्रैप पॉलिसी आने के बाद पुराने पार्ट्स रिसाइकल होकर उपलब्ध हो सकेंगे। अगर आप अपना वाहन समय पर स्क्रैप करते हैं तो आपको नया वाहन खरीदने के लिए खास डिस्काउंट और इंसेंटिव दिया जाएगा। इसका मतलब नया वाहन खरीदने पर आपको दोहरा लाभ होगा। वहीं दूसरा कारण है कि इतने पुराने पुराने वाहन सड़क से हटने पर वायु प्रदूषण में भी कमी आएगी। उम्मीद है कि वायु प्रदूषण में करीब 25% की कमी आ सकती है। बड़े शहरों में जहां प्रदूषण बहुत ज्यादा है, वहां पर इस पॉलिसी से प्रदूषण कम होगा और लोगों का, खासकर सीनेजर्स के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा। एक अनुमान के मुताबिक देश में 1.5 से 2 दशक पुराने करीब 2 करोड़ वाहन सड़क पर हैं और ये काफी ज्यादा प्रदूषण फैलाते हैं।